की शुरुआत से ही मानव इंफॉर्मेशन की ज़रूरत रही है, या यूँ कहें कि मानव को इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत रही है, इसलिए वह समय समय पर अपनी सूचनाओं को <clears throat> एकत्र करने, वह उन सूचनाओं के आधार पर सही और उचित निर्णय लेने के लिए नए और विकसित तरीकों को खोजता रहा है। सूचना की आवश्यकता व महत्वपूर्णता के कारण सबसे पहला आविष्कार कागज़ और कलम का हुआ। जैसे जैसे मानव का विकास होता गया वैसे वैसे उसने शहर, राज्य, देश बनाए और उन देशों के बीच व्यापार, वाणिज्य के कारण विभिन्न संबंध बने और आज केवल व्यापार और वाणिज्य ही नहीं बल्कि जीवन की लगभग हर सूचना का इंटरनेट के माध्यम से इन देशों के बीच आदान प्रदान हो रहा है। कृषि क्रांति, औद्योगिक क्रांति के बाद आज हम सूचना क्रांति के युग में आ चुके हैं। पहले सूचनाओं को मिट्टी के बर्तनों पर चित्रात्मक रूप में शब्दों के रूप में लिखा जाता था। फिर कागज़ और कलम के विकास ने इस पर विभिन्न सूचनाओं को स्टोर करने का काम किया। आज हम इन्हीं सूचनाओं को कंप्यूटर पर मैनेज करते हैं। विभिन्न प्रकार के आंकड़ों, जैसे जिसको हम डाटा बोलते हैं, संकलन जिसको हम कलेक्शन बोलते हैं, करना मतलब डाटा को कलेक्शन करना और फिर उन आंकड़ों को विभिन्न प्रकार के वर्गीकृत, क्लासीफाई जिसको हम वर्गीकृत बोलते हैं, क्लासिफिकेशन बोलते हैं इंग्लिश में, करने का उनका विश्लेषण, एनालाइज करना बोलते हैं जिसको इंग्लिश में, करना तथा उचित समय पर उचित निर्णय लेने की क्षमता प्राप्त करना। इस पूरी प्रक्रिया में कंप्यूटर की भाषा में डाटा प्रोसेसिंग करना कहलाता है। डाटा कलेक्शन, क्लासिफिकेशन, एनालाइजिंग, ये सारी प्रक्रिया को हम जो है डाटा प्रोसेसिंग कहते हैं। अभी क्या होता है डाटा? वैल्यू और सेट्स ऑफ वैल्यूज, वैल्यू और सेट्स ऑफ वैल्यू, इसको हम डाटा कहते हैं। असिद्ध तथ्य जिसको हम फैक्ट्स बोलते हैं, और अंक फिगर्स, और वह सांख्यिकी स्टैटिस्टिक्स का वह समूह जिस पर प्रक्रिया प्रोसेसिंग करने पर एक अर्थपूर्ण मीनिंगफुल सूचना इंफॉर्मेशन प्राप्त होती है, उसको हम डाटा कहते हैं। मान या मानों का एक समूह, वैल्यू और सेट ऑफ वैल्यूज जिसको हम बोलते हैं वैल्यू और सेट ऑफ वैल्यूज होता है, जिसके आधार पर हम निर्णय लेते हैं, उसको हम या यूँ कहें कि हम after processing we can make a decision. इसे एक उदाहरण द्वारा हम समझने की कोशिश करते हैं। जैसे संख्याएं जीरो से नौ तक कुल दस ही होती हैं, लेकिन यदि इन्हें हम एक व्यवस्थित क्रम में रख दिया जाए तो एक सूचना जनरेट होती है, इसलिए ये संख्या डाटा है।
अंग्रेजी भाषा में स्मॉल लेटर व कैपिटल लेटर के कुल 52 कैरेक्टर्स ही होते हैं, लेकिन यदि इन्हें एक सुव्यवस्थित क्रम में रखा जाए तो हजारों पुस्तकें बन जाती हैं। इसलिए ये कैरेक्टर्स डाटा कहलाता है। कंप्यूटर में हम इन्हीं दो रूपों में वास्तविक जीवन की विभिन्न बातों को स्टोर करते हैं और उन पर प्रोसेसिंग करके आवश्यकता अनुसार इंफॉर्मेशन जनरेट करने की कोशिश करते हैं। जैसे किसी स्कूल के विभिन्न स्टूडेंट्स की ये जानकारी मैनेज करनी हो या किसी क्लास में कौन-कौन से स्टूडेंट हैं या उनका कौन सा सीरियल नंबर है या उनका होम एड्रेस क्या है या मोबाइल <clears throat> नंबर क्या है, ईमेल आईडी क्या है, इन सबको हम एक सुव्यवस्थित वे में कंप्यूटर के माध्यम से एक डाटाबेस बना सकते हैं। जीरो से नौ के अंकों के समूह के रूप में जिसे हम, जिसको हम एक्सप्रेस करते हैं, स्टूडेंट का नाम और पता कैरेक्टर के एक सुव्यवस्थित समूह के रूप में एक्सप्रेस किया जाता है। जब जीरो से नौ तक के कुछ अंकों को एक समूह में व्यवस्थित किया जाता है तब किसी स्टूडेंट का एक सीरियल नंबर बन जाता है और जब वह विभिन्न कैरेक्टरिस्टिक को एक समूह में व्यवस्थित किया जाता है तो उस स्टूडेंट का नाम और एड्रेस बन जाता है। तो इसी को हम बोलते हैं इंफॉर्मेशन प्रदान करना। अभी नेक्स्ट है हमारा प्रोसेसिंग जनरेटिंग रिजल्ट। अभी कैसे आपने इतना, आपने जीरो से नौ तक और ए से जो है जेड तक अल्फ़ाबेट्स को आपने प्रोसेस करने के बाद में किस तरह से आपका जनरेट हुआ रिजल्ट आपका, <clears throat> उस पर बात करते हैं। <clears throat> डाटा जैसे कि अक्षर, अंक, सांख्यिकी, स्टैटिक्स या किसी चित्र को सुव्यवस्थित करना या उसकी कैलकुलेशन या प्रोसेसिंग कहलाता है। किसी भी प्रोसेसिंग में निम्न ये चीज़ें होती हैं, जैसे उसको कैलकुलेशन करना, कंप्रेशन करना, डिसीजन मेकिंग और लॉजिक। मान लो किसी मान को जोड़ना, घटाना या गुणा करना, भाग देना आदि, कोई मान बड़ा या छोटा, शून्य, पॉजिटिव या नेगेटिव के बराबर आदि, किसी कंड-, कंडीशन के आधार पर निर्णय लेना, आवश्यक परिणाम को प्राप्त करने के लिए अपनाया जाने वाला स्टेप, इस क्रम को हम प्रोसेसिंग या रिजल्ट जनरेटिंग कहते हैं। केवल अंकों की गणना करना ही प्रोसेसिंग नहीं कहलाता, बल्कि किसी भी प्रकार के मान को, जैसे कि किसी डॉक्यूमेंट में से गलतियों को खोजना या नामों के समूह को असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर के क्रम में लगाना, इस प्रक्रिया को हम प्रोसेसिंग कहते हैं।
कंप्यूटर में keyboard से जो भी डाटा इनपुट किया जाता है, उस डाटा का तब तक कोई अर्थ नहीं होता जब तक कि कंप्यूटर द्वारा उस डाटा पर किसी प्रकार की प्रोसेसिंग ना की जाए। जैसे उदाहरण के लिए computer R A D A H A या V A M A C या यू एस डी सी, ये पांच या चार अक्षर अलग अलग इनपुट किए जाते हैं, इसलिए ये सभी अक्षर रॉ डाटा कहलाता है या रॉ डाटा के समान होता है। कंप्यूटर इन अक्षरों पर प्रोसेसिंग करके इन्हें एक क्रम में व्यवस्थित कर देता है और हम इसे vmace या के नाम या जो भी आप प्रोसेसिंग जो इंफॉर्मेशन आपने फीड किया उसको आप इंफॉर्मेशन के रूप में देख सकते हैं। ये तो रहा हमारा डाटा। जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि डाटा क्या है, facts, the collection of facts या रॉ डाटा, ये आपका जो है डाटा कहलाता है। और the processing data making a sense it is called information. The information process data क्या है, जिस तरह डाटा पर प्रोसेसिंग हो चुकी होती है उसे प्रोसेस डाटा कहते हैं या इंफॉर्मेशन कहते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो किसी डाटा पर प्रोसेसिंग होने के बाद जो अर्थपूर्ण परिणाम या रिजल्ट प्राप्त होता है उसे हम सूचना इंफॉर्मेशन कहते हैं। इस प्रोसेसिंग से जनरेट होने वाली किसी भी इंफॉर्मेशन को हम किसी दूसरी प्रोसेसिंग में फिर से डाटा के रूप में उपयोग में लेकर नई इंफॉर्मेशन जनरेट कर सकते हैं और ये क्रम आगे भी जारी रखा जा सकता है। उदाहरण के लिए VMAC ये कैरेक्टर है, हम अलग अलग इनपुट इसे करते हैं, जैसे V M A C E E D U C A T I O N. तो कंप्यूटर पहले इस पर प्रोसेसिंग करके vmace एजुकेशन ये शब्द बनाता है, जो फिर हमारे लिए आगे जाके सूचनाएं रिप्रेजेंट करता है। इस तरह से हम सारांश यह है, यूं कहें कि कंप्यूटर में हम सभी प्रकार की सूचनाओं को डाटा के आधार पर स्टोर करते हैं, इन डाटा पर प्रोसेसिंग करते हैं जिसमें सूचनाएं जनरेट होती हैं और इन सूचनाओं के आधार पर हम निर्णय लेते हैं। डाटा वास्तव में कोई अंक, अक्षर या चित्र हो सकता है। कंप्यूटर में इन्हें मानों को मैनेज किया जाता है, यानी डाटा वास्तव में कोई मान या मानों का एक समूह होता है। अभी बात आ गई है प्रश्न आ गया है, व्हाट इज़ कंप्यूटर? जैसा कि मैंने पहले भी बताया आपको, कंप्यूटर एक ऐसी इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो निर्देशों के समूह के नियंत्रण में डाटा या तथ्यों पर प्रोसेसिंग करता है। इसके प्रोसेसिंग से ही आपका इंफॉर्मेशन जनरेट होती है या जनरेट करता है। <clears throat> कंप्यूटर में डाटा को एक्सेप्ट करने और उस डाटा पर रिक्वायरिंग प्रोसेसिंग के लिए किसी प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने की क्षमता होती है। ये किसी डाटा पर मैथमेटिकल व लॉजिकल क्रियाएं करने में सक्षम होता है। कंप्यूटर में डाटा को एक्सेप्ट करने के लिए इनपुट डिवाइस होती होते हैं और प्रोसेस डाटा यानी इंफॉर्मेशन को प्रस्तुत करने के लिए आउटपुट डिवाइस होते हैं। डाटा पर प्रोसेसिंग का काम जिस डिवाइस द्वारा संपन्न होता है उसे सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू कहते हैं। यह एक माइक्रो प्रोसेसर होता है जिसे हम कंप्यूटर का दिमाग भी कहते हैं, या इसको हार्ट ऑफ द कंप्यूटर या नर्व ऑफ द कंप्यूटर या centre part of the computer भी हम कहते हैं। किसी भी कंप्यूटर को निम्नलिखित क्षमताओं में व्यक्त किया जाता है। यूजर द्वारा सप्लाइड डाटा को एक्सेप्ट करता है आपका कंप्यूटर। इनपुट किए गए डाटा को कंप्यूटर की मेमोरी में स्टोर करके रिक्वायर्ड परिणाम प्राप्त करने के लिए किसी इंस्ट्रक्शन के समूह यानी किसी प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करता है जो कि उस इनपुट किए गए डाटा पर प्रोसेसिंग कर सकता है। डाटा पर मैथमेटिकल और लॉजिकल क्रियाओं जैसे ऑपरेशन में क्रियान्वित परफॉर्मेंस या परफॉर्म करना हो सकता है। यूजर की आवश्यकता अनुसार आउटपुट प्रदान करता है। अभी क्या है सिस्टम ग्रुप? हम group of system, group of units to solve a problems. Computer एक सिस्टम होता है जब किसी एक या एक से अधिक समस्याओं को सुलझाने या किसी लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए कई स्वतंत्र इकाइयां, इंडिविजुअल यूनिट्स बोलते हैं जिसको हम, मिलकर काम कर रहे हैं होते हैं, तो उन इकाइयों के समूह को सिस्टम कहा जाता है। जैसे कोई स्कूल या कोई computer center एक सिस्टम होता है जिसे हम computer center या स्कूल ऑर्गेनाइजेशन कह सकते हैं, जहाँ पे एजुकेशन का काम होता है, जहाँ पे तकनीकी शिक्षा दी जाती है, या फिर यूँ कहें कि कोई ऑपरेश-, ऑपरेशनल यूनिट्स। इसी तरह से कंप्यूटर भी एक सिस्टम है जिसके लिए अलग-अलग उपकरण की ज़रूरत होती है। Monitor, mouse, keyboard, CPU, printer, UPS, ये इन सब अलग-अलग उपकरणों के एक समूह के द्वारा ही तैयार होता है।
जिसको हम इनपुट एंड आउटपुट डिवाइसेस और प्रोसेसिंग, जिस तरह से मैंने पहले ही बताया था आप लोगों को कि कंप्यूटर को बेसिकली हम चार भागों में बांट देते हैं, input devices, output devices, CPU और यूपीएस, जो आपको पावर सप्लाई प्रोवाइड कराएगा। इसी क्रम में हम आगे चर्चा करते हैं प्रोग्राम एंड सॉफ्टवेयर। ये जान लेना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सी लैंग्वेजेस को जानने से पहले आप लोगों को बेसिक fundamentals, बेसिक कॉन्सेप्ट आपके कंप्यूटर के क्लियर होने चाहिए, तभी आपको चीज़ें समझ में आएंगी कि आपको कैसे आपका कंप्यूटर प्रोसेस करता है, कैसे इनपुट डिवाइसेस काम करते हैं, कैसे आउटपुट डिवाइसेस काम करते हैं, कैसे आपका डाटा प्रोसेस होता है। ये छोटी-छोटी बातों का ज्ञान होगा तो आपको सी लैंग्वेजेस समझने में बड़ी आसानी होगी। मैंने पहले भी बताया सी लैंग्वेजेस बहुत ही आसान लैंग्वेजेस है, पहले भी बताया था आप लोगों को। तो आगे जाके हम इसके बारे में पढ़ेंगे, सी के बारे में बताऊंगा मैं आपको। उससे पहले आप बेसिक कंप्यूटर कॉन्सेप्ट्स, fundamentals को समझिए।